नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने ट्रेडिंग चैनल में Trading With Rohan में। दोस्तों आज का टॉपिक बहुत ही अनोखा है और ये टॉपिक सभी लोगों के लिए, अगर आप बिजनेस कर रहे हो या आप जॉब कर रहे हो या फिर आप कोई और काम कर रहे हो या फिर आप एक फुल टाइम ट्रेडर हो, तो ये टॉपिक आप सभी लोगों के लिए और इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए ताकि आपको समझ में आए ये टॉपिक क्या है और ये टॉपिक को मैंने क्यों सिलेक्ट किया है। दोस्तों आप सभी लोगों की फरमाइशें आ रही थी कि Swing trading के ऊपर कुछ बताइए, तो देखिए दोस्तों आप सभी लोगों की फरमाइशें मैंने यहाँ पे पूरी की और मैंने जो भी बोला है मैंने वो यहाँ पे कवर किया। तो ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ कमेंट करता हूँ, मैं कमेंट के साथ जो भी आपको सीखना है वो ज़रूर मैं कवर करता हूँ। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं Swing trading की तरफ। तो हम देखेंगे how to start the swing trading. दोस्तों Swing trading को किस तरह से स्टार्ट किया जाता है। देखिए दोस्तों क्या होता है, हमेशा मार्केट एक कोई पर्टिकुलर डायरेक्शन में नहीं चलती, या तो इस तरफ चलेगी या इस तरफ जाएगी, ठीक है। कभी कभार मार्केट साइडवेज भी होती हैं। तो दोस्तों Swing trading का इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आप इस ट्रेड्स को आप एक दिन से ज़्यादा जब होल्ड करते हो तो वो Swing trading में चले जाता है, उसे कहा जाता है Swing trading. यानी कि आप दो दिन के लिए किया या हफ्ते के लिए किया या दो हफ्ते या कई हफ्तों के लिए भी आप ट्रेड को कंटिन्यू कर सकते हो, तो उसे हम कहते हैं Swing trading. और इस Swing trading को किस तरह से किया जाता है और हम Swing trading क्यों कर रहे हैं, why swing trading. Swing trading इसलिए करते हैं कि दोस्तों हमको पूरा टाइम नहीं देना है मार्केट में। अगर मैं जॉब कर रहा हूं तो मैं अपने जॉब पे ध्यान दूंगा, अगर मैं बिजनेस कर रहा हूं तो मैं बिजनेस पे ध्यान दूंगा और साइड बाय साइड मैं यहाँ पे ट्रेडिंग भी करते रहूंगा, है ना दोस्तों। डबल साइड इनकम मिल रही है आपको, आपको जॉब से या बिजनेस से भी मिल रही है और आपको stock market से भी मिल रही है। क्यों? क्योंकि आप एक स्विंग ट्रेडर हो। अगर आप Swing trading करते हो तो देखिए दोस्तों, मान लीजिए ये डेली कैंडल है, या यानी कि आपने क्या किया है, यहाँ पे आपने स्विंग लो पे यहाँ पे इसे बाय किया है, यहाँ पे स्विंग हाई पे आप सेल कर रहे हो। अब क्या हो रहा है, स्टॉक फिर से नीचे आ रहा है, स्टॉक फिर से यहाँ पे नीचे आ रहा है, देन अगेन आप स्विंग लो पे बाय करोगे, देन अगेन स्टॉक अपसाइड जा रहा है। तो ये देखिए friend, higher high and lower high बना रहा है, तो यहाँ पे फिर से आप सेल कर दीजिए और यहाँ पे फिर से आप बाय। तो इस तरह से आपको ट्रेंड भी पता चलेगा। This is called a trending stock. क्या कर रहा है यहाँ पे देखिए, हाई बनाया, swing low, then again high, then again low and then again high, यानी कि एक ट्रेंडिंग स्टॉक है और इस स्टॉक में आप स्विंग ट्रेड कर सकते हो जो कई हफ्तों के लिए भी चलेगा या कई दिनों के लिए। आप अपना काम कर रहे हो और यहाँ पे आपकी ट्रेडिंग भी हो रही है। तो चलिए आगे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने वाला हूं, उस पॉइंट्स को मिस नहीं करना है दोस्तों।
तो चलिए, what are the important points for swing trading, कौन से इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जो आपको Swing Trading के टाइम कंसीडर करने होते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, प्राइस एंड एक्शन, आपको हमेशा प्राइस एंड एक्शन को फॉलो करना होगा। प्राइस एक्शन क्या बता रहा है, जैसे मैंने आपको आगे बताया, यहाँ पे प्राइस एक्शन ये बता रहा था कि स्टॉक ट्रेंड में है, अगर इस तरह आता तो स्टॉक डाउन ट्रेंड में होता। तो आपको प्राइस एंड एक्शन पढ़ने आना चाहिए, स्टॉक क्या कह रहा है वो भी पता होना चाहिए। तो दोस्तों प्राइस एंड एक्शन एक इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है। And then comes the technical analysis, कहाँ पे ब्रेकआउट हो रहा है, कहाँ पे ब्रेकडाउन हो रहा है, कहाँ पे ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट आ रहा है, कहाँ पे कौन सा फॉर्मेशन हो रहा है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं। technical analysis भी आपको आना चाहिए अगर आप Swing Trading करना। And then important is risk management. दोस्तों हम अक्सर क्या करते हैं, अगर हम स्विंग ट्रेड कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे, एक पै-, एक साथ पैसा एक स्टॉक में लगा देंगे। तो दोस्तों ऐसा नहीं करना है। अगर अगले दिन स्टॉक गैप डाउन ओपन हुआ तो आपको बहुत बड़ा लॉस होगा, तो ये मत कीजिए। तो रिस्क मैनेजमेंट भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है Swing Trading में। देन आपको ट्रेंड पता होना चाहिए, आपको स्टॉक का या मार्केट का ट्रेंड पता होना चाहिए कि मार्केट कौन से डायरेक्शन में जा रहा है। And then important is volatility and high beta stock. आपको पता होना चाहिए वो स्टॉक में किस तरह की वॉलेटिलिटी है एंड वो हाई बीटा स्टॉक है या लो बीटा स्टॉक है। अगर लो बीटा स्टॉक है तो वहाँ पे इतने मोमेंटम्स नहीं आएंगे। देखिए दोस्तों, हाई बीटा स्टॉक में क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। हाई बीटा स्टॉक में इस तरह के मोमेंटम्स आते हैं, इस तरह का। लो बीटा स्टॉक में ज़्यादा मोमेंटम नहीं आएंगे, वो धीरे धीरे ऊपर बढ़ेगा, बट जबकि हाई बीटा स्टॉक एक स्पीड में बढ़ेगा। तो हमको इस स्विंग का यूज़ करना है एंड सही डायरेक्शन में एंट्री करके प्रॉफिट करनी है दोस्तों। तो ये सभी फैक्टर्स हमको देखने पड़ते हैं। And the most important factor is liquidity. दोस्तों अक्सर आपने देखा होगा कई stocks में लिक्विडिटी ही नहीं होती है, कुछ थाउजेंड्स में ही वॉल्यूम रहता है। बट दोस्तों हमको ये सब इंपॉर्टेंट फैक्टर्स है, liquidity should be there in the stock. अगर जब तक लिक्विडिटी नहीं है तो वो स्विंग का मज़ा नहीं आएगा, और अगर लिक्विडिटी नहीं है तो आप ट्रैप भी हो सकते हो। तो दोस्तों ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं अगर आपको Swing Trading करनी है। और ये Swing Trading कैसे करने वाले हैं हम आने वाले नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, और Swing Trading के किस तरह से स्टॉक सिलेक्शन किए जाते हैं, तो ये मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर अप कर रहा हूं। तो नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिए, और मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो अभी के अभी सब्सक्राइब कीजिए for learning purpose. Thank you friends for watching Trading with Rohan.